नवस्कार मैं हूँ महाविर सिंग कहते हैं सियासत में अपनी ताकत और वजूद दिखाने का रिवाज सदियो पुराना है एक समय था जब कोई नेता अपनी ताकत चुनाव के समय दिखाया करता था अपने समर्थकों के साथ राजनितिक हलचल और माहोल बनाने और बिगाडने की कोशिश करता था लेकिन अब नेताओं के जनम दिन ही उनकी ताकत दिखाना का एक मौका होता जा रहा है पूर्व उप मुख्यमंत्री सचिन पाइलट और मुख्यमंत्री असोक गहलोत के बीज राजनितिक उठापटक के बाद जब सचिन पाइलट का जनम दिन आया तो उनके समर्थकों ने जोस और उत्सा के साथ जनम दिन मनाया पूरे राजिस्थान में रक्तदान कर 45,000 यूनिट ब्लड का एक रिकॉर्ड कायम कर विरोध्यों को अपनी ताकत का हैसास कराया सचिन पाइलट की ही तरज पर जालोर शिरोई से कॉंगरेस के कद्दावर नेता रतन देवासी के समर्थकों ने भी 25 सितंबर को उनका जनम दिन मनाया जनम दिन के बहाने समर्थकों ने देवासी की लोगप्रता और ताकत का हैसास विरोध्यों को करवा ही दिया उनके समर्थकों ने जालोर सिरोई में साथ हजार से अधिक पोदे लगाए दान पुन्य किया और जग़ जग़ कई तरह के कारेकरम आयोजित किये देवासी के समर्थकों ने सक्ति परदेशन क्यों और किसके लिए किया इस पर भी चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले आज उनके जनम दीनस पर उनके पारिवारिक और राजनितिक जीवन पर नज़र डालते हैं छात्र नेता के रूप में अपनी राजनितिक जीवन की सुरुआत करने वाले रतन देवासी का पैतर गाउं रामसिन तहसिल का मांडोली हैं एनस यूई से छात्र राजनितिक की सुरुआत करने वाले देवासी रानी वाड़ा विदान सभा से विदायक भी बने 28 साल की उम्र में ही कॉंग्रेस पार्टी ने उदे विधायकी का ठिगर दिया और देवासी कॉंग्रेस सरकार में मुख्य सचे तक भी रहे हाल इमें हुए लोगसबाद चुना में देवासी को जालो और सिरोई की लोगसबाद सीट से कॉंग्रेस ने अपना प्रत्याशी बनाया था देवासी जालो और सिरोई से लोगपिरिय नेता है अब सवाल की क्या यह सकती प्रदशन था एक तरब देखा जाये तो यह सक्ति प्रदेशन की तरह ही था जालोर सिरोई की राजनिती में फिलाल कॉंग्रेस पार्टी में सबसे मजबूत वा लोगपिरिय नेता रतन देवासी है सचिन पाइलेट के करीबी माने जाने वाले रतन देवासी के समर्थ को ने भी सचिन पाइलेट की तरह ही देवासी का जन दिवस एक शक्ति प्रदेशन की तरह ही लिया इधर अब राजनितिक न्यूक्तियां भी होने वाली हैं जिसमें देवासी का नाम प्रमुकता से आ रहा है कुल मिलाकर रतन देवासी का पैतालिसवा जनम दिवस जिस तरीके से मनाया गया वह आने वाले दिनों में बड़ा संकेत जरूर देता है इस खबर में इतना ही कुछ और राजनितिक खबर के साथ हाजिर होंगे जाते जाते एक अपी ले दिया पहली बार चैनल पर आया है तो सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद